नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है IAS PCS ACADEMY में। जैसा कि आप जानते हैं कि आप सबका जो रिज़ल्ट है बहुत ही अवेटेड था। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड का जो लेखपाल का रिज़ल्ट है आज उसकी कट ऑफ या उसका रिज़ल्ट जारी कर दिया गया है। तो चलिए देखते हैं कि क्या रही कट ऑफ। इस बार की कट ऑफ हम लोग देख लेंगे और जो कट ऑफ है वह है आपकी, देखिए अनारक्षित वर्ग की है पचहत्तर दशमलव सात पाँच और उसके बाद है आपकी अनुसूचित जात की वह है तिहत्तर दशमलव सात पाँच, अनुसूचित जनजाति की है छाछठ दशमलव पाँच जीरो और उसके बाद है अन्य पिछड़ा वर्ग पचहत्तर दशमलव सात पाँच और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग यानी कि ईडब्ल्यूएस की भी ओबीसी के ही बराबर है। और नेक्स्ट देखेंगे आगे, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों की है सत सात माफ़ कीजिएगा सत्तर दशमलव पाँच जीरो और विकलांग की है तो लिखित परीक्षा में शून्य या नकारात्मक अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को छोड़कर विकलांग श्रेणी के समस्त अभ्यर्थी चिन्हित हैं। फिर महिला में है पचहत्तर दशमलव पाँच जीरो और सैन्य वियोजित या पूर्व सैनिक की है छाछठ दशमलव पाँच जीरो। तो देखिए दोस्तों, यह है आपकी कट ऑफ। अब आयोग ने क्या किया है कि जितने भी लोग पास हुए हैं उनका तीन गुना आपको बुलाया गया है डीवी के लिए और बहुत से लोग मायूस हैं क्योंकि मेरे भी कुछ मिलने वाले हैं जो जिनका पचहत्तर दशमलव या कह लीजिए कि केवल छिहत्तर प्रतिशत है, यानी कि पॉइंट टू फाइव से ही वो सेफ़ हैं और कुछ लोग अनुसूचित जाति में है वो भी पॉइंट टू फाइव से ही सेफ़ हैं। तो लोगों को नहीं समझ में आ रहा है कि अब क्या करें। तो मित्रों, मैं आपसे यही कहूँगा कि धैर्य को बनाए रखिए और देखते हैं कि काल के गर्भ में क्या है और कैसे क्या होगा। तो दोस्तों, यदि आप कगार पे हैं तो आप मायूस ना होइए, आप अपनी आगे की तैयारी को जारी रखिए क्योंकि आने वाले दिनों में अभी यूपीपीसीएस का और उसके बाद खंड शिक्षा अधिकारी और आरओ एआरओ का एग्ज़ाम भी होना है और उनके नोटिफिकेशंस आने वाले हैं। तो आप धैर्य को बनाए रखिए और जिन लोगों के 80 प्लस हैं आप अपने आप को सेफ समझें क्योंकि तीन गुना छात्रों को बुलाया गया है तो बहुत ज़्यादा जो कगार पे है उनके लिए उम्मीद नहीं है। मैं आपको मायूस नहीं करना चाहता हूँ, बट सत्य यही है कि जो लोग कगार पे हैं उनके लिए उम्मीद नहीं है। तो आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।